नमस्कार दोस्तो मोर्या चैनल पर आपका स्वागत है आई ये मैं आपको खेती बैड़ी की जानकारी देता हूं पहले देखाता हूं मिर्ची की खेती करना कैसे सिखते हैं इसमें किसान भाई देखो तार भी लगा रखे हैं आची पस इसमें ने आने पाएं यह कौन सी मिर्ची है भाई इसका नाम है बुलड मिर्ची यह देखिए हमारी मिर्ची लगी है खेत में तो बहुत अच्छी मिर्ची है लगा तो है अच्छा ही है यह कौन सी बराइटी की आती है यह बराइटी की कोई भी बराइटी नहीं होती इसका नाम ही बुलड मिर्चा आफ्यपका नहीं है फेड़का जाके अगर दोस्तों अगर अच्छा मुनाफा अपकमानी चाहते हैं तो यह आप अक्टूबर महीने में लगा सकते ह। इसका रेट क्या है? इसका रेट वही है कि 40 रुपय किलो, मंडी का रेट है ना? आप मंडी का रेट. कैमरामेन इस प्रेंड को दिखा दीजिए, देखें, किसान भाईव ये कितना पैदावार में आगे, इसका नाम है बुलट, बुलट के नाम से आता है, ये अच्छी परज कमा सकते हैं सर इसके इलावा और भी लगा रखे हैं तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ अगली मिर्ची की खेती किस महीने में लगाये हैं कैसा इसका पैदावार होगा आगे दिखाते हैं कि आराम से निकलिएगा अगली खेती जो हम दिखा रहे हैं यह गड़ महिन्यों है मिर्ची लगवाये हैं ठेक है कैमरामन इधर गुमाईए ओ यह तो फल देने लगी हाँ देखे किसान भाईयों यह बताए हमें कि यह अभी एक डेड़ महिना हुआ है लगाने से और फिर इसका पैदावार बहुत अच्छा है यह फल देने लगा देखिए यह फल देने लगा अभी डेड़ महिने का पौधा है और इसका रेड़ भी अच्छा निकलेगा लगभाग पांच केजी यह तीन सो रुपे मी निकल जाएगा और इसकी जानकारी बताइए कितने दूरी पर बैठता है बैठाए जाता है यह एक बैठाए जाता है दो हात तक लगा करके रशी हम लोग बैठाते हैं कितने लगा कर रखे हैं यह एक बीघे से उपर होगा लगभग यह बीघे से उपर वो दोनों मिला कर रेड़ बीघे से भी उपर होगा तो एक कितने महीने तक इसकी पैदावारी रहती है इसका पैदावारी छे महीने से जाव तक रहती है और यह आप तार वार लगा के र तो इसमें आप अच्छा इंकम निकाल लेते हैं, निकाल लेते हैं, मेहनत भी लगती है, भरती भी जादा लगती है, तो ठीक है, आप हमारे दोस्त भाइयो किसान भाइयो मिर्ची की खेती कीजिए, इसमें आपको बहुत इंकम होगा, और ये बुलट के नाम से आती है इसको लगा के आप बड़ी हर रुपे कमा सकते हैं, मौरिया चैनल पर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, तो लाइक करना, सेर करना मत भूलिए, और साथ में कॉमेंट में जो भी जानकारी चाहिए, और आप लिखके भेज सकते हैं, नमस्कार दोस्ते